Friends, LIC की Top 5 Policy की बात करें तो इसमें पहला स्तान LIC J1 लक्ष का हो सकता है जैसा इसका नाम है वैसा इसका काम है आपने जीवन में कोई न कोई लक्ष जरूर बनाया होगा तो आप अपने लक्ष को पूरा करने के लिए इस Policy को ले सकते हैं इस Policy को आप Term Rider, Accidental Death या Disability Rider के साथ ले सकते हैं इस Policy में बीमाधारक की मृत्य हो जाने के बाद Premium Mark कर दिया जाता है और Maturity Period पूरा होने पर पूरा पैसा मिलता है जिससे कि आप अपने आर्थिक लक्ष को पूरा कर सकते हैं बीमाधारक यानि Policy Holder की मृत्य हो जाने के बाद सब एशॉर्ड का 10% 10% हर साल नौमनी को दिया जाता है ये Policy कन्यदान Policy के नाम से भी जानी जाती है बच्चों के भविश्य के लिए ये Policy सबसे अच्छी Best Plan में आती है एक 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 जामपल से समझते हैं 10 लाग का यहां सम एशॉर्ड लिया है मतलब 10 लाग का बीमा है तो बीमाधारक Policy Holder की मृत्य होने पर 10 लाग तुरंद परिवार को मिलेगा और अगर एकसिडेंट होगा तो 20 लाग रुपे तुरंद परिवार को मिल जाएगा यानि हर साल समय शॉर्ड का 10 लाग परिवार को मिलता रहेगा 10 लाग का 10 लाग रुपे होता है जो हर साल उनके परिवार को आएगा और maturity पर भी उन्हें पैसा मिलेगा